नमस्का दोस्तों तो कैसे आप लोग तो मीडियाटेक ने पिछले दिन है आपने एक नया G-Series का प्रोसेसर लांच किया इसका नाम है मीडियाटेक हिलियो G70 और जैसे G90 और G90T लांच हुआ था जिसका काम था Snapdragon 730 और उसके हाई रेंज के CPU को हराना तो का जाड़ है कि यह जो G70 प्रोसेसर इसका काम है उसके लुआर भेरेंट मतलब लगबग 7000 से लेके 12000 रुपे तक जितने भी स्मार्पोन है उसके पार्फोर्मेंस को बीट करना तो इस वीडियो में हम देखेंगे कि यह जो हिलियो G70 लॉंच हुआ है यह दर असल क्या का स्पेसिफिकेशन के साथ लॉंच हुआ है क्या कोर कॉर्पीकुरेशन है और एक्जाक्ली कौन कॉन प्रोसेसर के साथ कॉम्पीट करेगा तो चैनी शुरू करते आज के वीडियो भीना कोई बाकत का अगर आप गजर चल पे है और ऐसे वीडियो आग भी देखना चाहते तो गजर जल को सब्स्क्रीप करने बिल्कुली मत भी लिएगा और 6 Kotex A55 कोड से जिसका स्पीड है 1.7 GHz और अगर हम इसके GPU की बात करें तो इसमें जो GPU इस्तमाल किया गया है इससे पहले इसे किसी भी स्मार्टपोर में यूज नहीं किया गया है इसका नाम है Mali G52-2EEMC2 और इसका GPU स्पीड है 820 MHz और अगर हम इसके maximum display support की बात करते तो इसमें full HD plus तक display support करेगा और अगर हम इसके maximum video playback करना चाहेंगे तो इसमें 2K quality में 30fps या फिर full HD quality में 60fps video हम run कर सकते और अगर हम इसके RAM और storage option की बात करते तो इसमें LPDDR4X 8GB तक कर RAM का support है और इसका normal RAM frequency 1800 MHz और इसमें EMMC 5.1 storage का भी support है और अगर हम इसके connectivity की बात करते हैं इसमें cat 7 download link इस्तेबल किया गया है जिसका speed है 300 Mbps और cat 13 upload link इस्तेबल किया गया है जिसका speed है 150 Mbps और एक कोई 5G chip नहीं और एक 4G chip है और इसमें Wi-Fi band 5 Bluetooth 5.0 इतने भी GPS system में वो सारे इसमें supported है और अगर इसके maximum camera support की बात करते हैं तो इसमें single camera में 48MP तक और pixel का camera smartphone हमें दीखेगा उसमें यह बला CPU हमें जरूर दीखेगा और अगर हमें इसके दूसरे camera feature की बात करें तो इसमें AI Face ID, Smart Photo Lock, Single Camera, Dual Camera Bucke, EIS, Multiframe Noise Reduction और भी बहुत सारे camera feature से और आपको तो पता हिए MediaDeck हमेशा अपने CPU के साथ कुछ और भी कमल के software related features देता है तो इसमें यह सारी feature से जैसे की Core Pilot, Neuro Pilot, Pump Express, Tiny Sensor Hub, Integrated VOW, Hyper Engine Game Technology वैसे यह सारी चीज़े जरूरी जो शौप्टर डान करने में और गेम खेलने में बहुत ही जाता कम में आता है तो आप देखते कि यह बला प्रोसेसर कहां पर स्टैंड करता है MediaTek की तरब से officially ऐसा news है क्योंकि एक G-Series प्रोसेसर है इसलिए कि हम कह सकते कि यह Helio G90 के leak कहा है लेकिन MediaTek ने साब साब ऐसा कहा है क्योंकि G70 इसका होदा obviously G90 से तो कम नहीं होगा लेकिन G90 से उतना भी कम नहीं है तो मेरे ख्याल से और MediaTek ने जो कहा है वो सब को सुनकर म पार्फॉमेंस होगा MediaTek Helio P90 और G90 दोनों के बीच में अगर P90 से जैदा छोड़ दीजा अगर P90 के बराबर भी हमें मिलता है और वो भी और 8,000 से 10,000 रुपाई के स्मार्टफोन में हमें Helio P90 जैसा CPU MediaTek की तरफ से मिलता है तो यह बहुत ही बढ़िया होगा और अगर हम Snapdragon की बात करे तो मेरे खहर से अगर मैं CPU की बात करूँ तो यह बढ़ा processor बिल्कूल Snapdragon 712 की tucker का है कि कि इस prices में सर्फ Snapdragon 712 का GPU architecture वो ही Helio G70 के architecture से मिलता है और अगर मैं इसके GPU quality की बात कर तो मेरे खहर से इसका GPU लगभख Snapdragon 660, 665 इसके बराबर होगा वैसे वस मेरा ख्याले हो सक इसका GPU Snapdragon 660, 665 इससे भी powerful हो, क्योंकि अभी तक यह chip किसी भी smartphone में use नहीं किया गया है, इसलिए हम यह नहीं कह सकते, इसका GPU का power exactly कितना है, और इसके उपर कोई भी आंटूटूटू स्कोर और गीमें स्कोर भी सामने नहीं आया है, तुमीद आपको समझ में आ गया होगा कि आ और प्रोसेसर टारगेट कर गाए, तो आज की वीडियो ही तो अगर आज की वीडियो का बसंद है, तो इसके लाइक और शेयर करने पर नहीं है, तो सब्स्करिब कर दिजेगा, और आपको की बीचरी बीचारी वीडियो के बार में में बोढ़ेचों कमेंस्क्रिक्शन में तो मिलते अगले वीडियो पे तब तक stay tuned and always remember think positive, be positive, thank you.